नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Maha khabar. आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें। बिहार के यूट्यूबर मनीष कश्यप पर बड़ा एक्शन हुआ है। बिहार के बाद अब मनीष पर तमिलनाडु पुलिस ने राष्ट्रीय सुरक्षा कानून यानी NSA के तहत कार्रवाई की है। बता दें कि मनीष कश्यप को फेक वीडियो पोस्ट करने के मामले में गिरफ्तार किया गया था और आरोप है कि तमिलनाडु में बिहार के प्रवासी मजदूरों पर कथित हमले के फर्जी वीडियो शेयर किए थे। तमिलनाडु में प्रवासी मजदूरों की पिटाई का फर्जी वीडियो वायरल करने के मामले में यूट्यूबर मनीष को मदुरई कोर्ट ने 19 अप्रैल तक न्यायिक हिरासत में भेजा है। इससे पहले कोर्ट ने मनीष को पुलिस कस्टडी में भेजा था। इस मामले में यूट्यूबर की ओर से सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दायर की गई है, जिसमें अलग-अलग राज्यों में दर्ज एफआईआर को एक साथ क्लब करने की मांग की गई है। बीते सप्ताह ही तमिलनाडु पुलिस की टीम कोर्ट से प्रोडक्शन वारंट लेकर मनीष को पटना ले गई थी। तमिलनाडु में मदुरई कोर्ट में मनीष को पेश करने के बाद पुलिस को तीन दिन की रिमांड मिली थी, जिसमें उससे पूछताछ की गई। इससे पहले बिहार पुलिस और आर्थिक अपराध इकाई ने भी मनीष से पूछताछ की थी। बिहार पुलिस की पूछताछ के बाद कोर्ट ने तमिलनाडु पुलिस की ट्रांजिट रिमांड की अर्जी को मंजूरी दे दी थी। बिहार पुलिस और आर्थिक अपराध इकाई थाने में विभिन्न धाराओं में मनीष कश्यप के खिलाफ मामला दर्ज किया था। मनीष कश्यप का विवादों से पुराना नाता रहा है। वह पहले भी कई मामलों में जेल जा चुका है। साल 2019 में पश्चिम बंगाल में महारानी जानकी कुंवर अस्पताल परिसर में स्थित किंग एडवर्ड सेवन की मूर्ति को क्षतिग्रस्त किया गया था। इस मामले को लेकर मनीष कश्यप ने सोशल मीडिया पर कई वीडियो और तस्वीरें साझा की थी और राष्ट्रवाद के नाम पर मूर्ति तोड़े जाने का समर्थन किया था। इस मामले में भी जेल जाना पड़ा था। मनीष कश्यप के सरेंडर करने के तुरंत बाद तमिलनाडु पुलिस की टीम पटना पहुंची थी। तमिलनाडु पुलिस मनीष कश्यप को अपने साथ ले जाना चाहती थी। हालांकि बिहार पुलिस और eou की पूछताछ की वजह से उस वक्त ऐसा नहीं हो पाया था। घर की कुर्की होने के डर से मनीष कश्यप ने 18 मार्च को सरेंडर किया था। बिहार पुलिस मनीष कश्यप के बैंक खातों की भी जांच कर रही है और उस बैंक अकाउंट को फ्रीज कर दिया गया है। इसमें कुल बयालीस दशमलव ग्यारह लाख रुपए की राशि बताई गई थी और बिहार पुलिस ने बताया था कि मनीष के एसबीआई के खाते में तीन लाख सैंतीस हजार रुपए थे और एचडीएफसी बैंक में इक्यावन हजार। इसके अलावा sach tak फाउंडेशन के एचडीएफसी बैंक के खाते में चौंतीस लाख के करीब रुपए जमा थे। मनीष कश्यप का असली नाम त्रिपुरारी कुमार तिवारी है। वह खुद को सन ऑफ बिहार लिखता है। मनीष का असली नाम त्रिपुरारी कुमार तिवारी है और इस नाम के पीछे वो कश्यप लगाता है। हालांकि ज्यादातर जगहों पर मनीष लिखता है। साल 2020 में बिहार के चनपटिया विधानसभा सीट से त्रिपुरारी उर्फ मनीष निर्दलीय चुनाव लड़ा था। नामांकन के समय चुनाव आयोग को दिए हलफनामे में उसने बतौर प्रत्याशी अपना नाम त्रिपुरारी कुमार तिवारी बताया था। पिता उदित कुमार तिवारी भारतीय सेना में रह चुके हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम 1980 देश की सुरक्षा के लिए सरकार को अधिक शक्ति देने से संबंधित एक कानून है। यह कानून केंद्र और राज्य सरकार को किसी भी संदिग्ध नागरिक को हिरासत में लेने की शक्ति देता है। 13 सितंबर 1980 को इंदिरा गांधी की सरकार के दौरान इस कानून को बनाया गया था। ये कानून देश की सुरक्षा प्रदान करने के लिए सरकार को अधिक शक्ति देने से संबंधित है। यह कानून केंद्र और राज्य सरकार को संदिग्ध व्यक्ति को हिरासत में लेने की शक्ति देता है। राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम 1980 के तहत किसी भी संदिग्ध व्यक्ति को बिना किसी आरोप के 12 महीने तक जेल में रखा जा सकता है। राज्य सरकार को यह सूचित करने की आवश्यकता है कि NSA के तहत यह व्यक्ति को हिरासत में लिया गया है। यह राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम के तहत हिरासत में लिए गए व्यक्ति को उसके खिलाफ आरोप तय किए बिना 10 दिनों के लिए रखा जा सकता है। हिरासत में लिया गया व्यक्ति उच्च न्यायालय से सलाहकार बोर्ड के समक्ष अपील कर सकता है, लेकिन उसे मुकदमे के दौरान वकील की अनुमति नहीं है।